के एडिटर इन चीफ, सीधा उनका रुख करती हूँ। मैम, हम बहुत बार कहते हैं अपूरणीय क्षति, कई बार, क्योंकि लोगों का जाना बहुत आहत करता है, लेकिन वाकई कभी कभी नहीं भरा जा सकता। आज लता जी के जाने पर यह कहा जा सकता है कि नामुमकिन है इस नुकसान की भरपाई।
जी आशा, जैसा सबको पता है कि आज लता दी या लता दीदी जैसा हम लोग सब उनको कहते थे, तो न भूतो न भविष्यति, उनके लिए यही शब्द और यही शब्दार्थ जो है चरितार्थ होता है, क्योंकि न लता दीदी की तरह कभी कोई हुआ था और न कभी कोई होगा। सिर्फ टैलेंट ही नहीं, उनकी पूरी पर्सनालिटी, उनके पूरे पर्सोना को आप देखिए तो लगता है कि हम सब, स्पेशली मैं तो एज अ वुमन बहुत ही I used to feel very proud कि I am a woman, because एक आशा लता दीदी जैसी एक महिला हमारे सामने है। जिस तरीके की उनकी जर्नी रही, जिस तरीके का उनकी लड़ाई रही, जिस तरीके का उनका संघर्ष रहा और जिस तरीके के उस संघर्ष से वो ऊपर आई, किस चीज के बदौलत, अपने टैलेंट के बदौलत। तो शत शत प्रणाम, क्योंकि ना कभी लता दीदी जैसी कोई हुआ और ना कोई होगा।
बिल्कुल कोई नहीं हो सकता ऐसा, आपने बिल्कुल ठीक कहा अनुराधा जी। लेकिन आपके ज़रूर कुछ संस्मरण रहे होंगे, कुछ यादें रही होंगी लता दीदी के साथ, कुछ अनुभव रहे होंगे। आज आपसे ज़रूर जानना चाहेंगे, क्योंकि हर कोई जो यादें हैं उन्हीं के माध्यम से आज लता दीदी को याद कर रहा है।
नहीं, बिल्कुल, सबसे बड़ी बात की लता दीदी की तरह से सहज, इतनी ऊंचाइयों को छूने के बाद कोई इतना सहज हो सकता है, ये एक अपने आप में बहुत ही जिसे कहते हैं कि आप पूरी जिंदगी किसी को देखते रहे और उससे सीखते रहे, तो ये लता दीदी थी सबसे बड़ी तो बात। इतनी हम्बल, इतनी माँ स्वरूप, और सबसे बड़ी बात कि बिल्कुल सहज, बिल्कुल सहज, ना किसी चीज का दबाव, ना किसी चीज का प्रेशर, लेकिन अपनी जर्नी और अपनी लड़ाई को जिस तरीके से उन्होंने पूरी फिल्म इंडस्ट्री, आप समझ सकती हैं जब फिल्म बॉलीवुड जब बढ़ रहा था और बॉलीवुड का जो क्रिएशन था उसमें वो एक मेल डोमिनेटेड सोसाइटी थी, वहाँ महिलाओं का, वहाँ लड़कियों की आवाज बना के मेन गाते थे, तो उसमें लता दीदी का होना और अपने टर्म्स पे रहना, एक संस्मरण उन्होंने ही बताया था कि उनको एक किसी गाने के लिए वो एक सर्टेन प्राइस चार्ज करती थी, और जब चूंकि नए नए सिंगर्स आने लगे तो उनको किसी ने कहा, एक बड़े सीनियर प्रोड्यूसर डायरेक्टर ने कहा कि आप अपनी प्राइस को कम कर दीजिए, नहीं तो हम औरों के पास चले जाएंगे।
जी जी।
तो उनका यही कहना था कि अगर लता मंगेशकर गाएंगी तो इसी प्राइस पे गाएंगी, नहीं तो नहीं गाएंगी। तो मतलब इस तरीके की चीजों को अपने जो एक होता है ना कि आपका आत्मविश्वास इतना अंदर आपके अंदर है, आपको पता है कि आप क्या हैं, लेकिन आप फिर भी बहुत से मतलब हर स्टेज पर लड़ना।
जी
और मुझे लगता है कि पूरे देश में विमेन एम्पावरमेंट के लिए सबसे ज्यादा अगर किसी ने काम किया हो तो लता मंगेशकर ने बहुत ही शांत और बहुत ही सहज तरीके से किया। बहुत सारे संस्मरण हैं वो दिल्ली में उनका राज्यसभा में नॉमिनेशन हुआ था तो वो आती ही नहीं थी, और चूंकि वो एक अपनी दुनिया, उनकी एक अपनी दुनिया है, उसमें रहती थी।
जी
मतलब आप उनसे एक बार जब हम लोगों ने उनका एक इंटरव्यू किया रूबरू, उसमें जब उन्होंने जब बातें करनी शुरू हुई तो हम उस समय आपको पता होगा कि 20-20 मिनट के यूमैटिक टेप्स होते थे, तो वो टेप्स हमारे <laughs> कुछ 20-25 टेप्स खत्म हो गए, लेकिन उनका इंटरव्यू खत्म नहीं हुआ।
जी जी जी।
वो बोलती गई, बोलती गई और पूरी अपनी जर्नी को उन्होंने जो बताया वो मतलब जब कभी आप संस्करण लिखेंगे, मैं लिखूंगी तो जरूर उसको याद करूंगी, क्योंकि हर लाइन में कोई ना कोई एक सीख थी। तो ऐसी थी लता दीदी।
आपने रूबरू का जिक्र किया, एक तस्वीर भी आपने साझा की है और हम वो तस्वीर इस वक्त चला भी रहे हैं चैनल पर अनुराधा जी, जिसमें आप, राजीव जी और लता दीदी बैठी हुई हैं। वो अनुभव, वो तस्वीर बयां कीजिए, आज किन शब्दों में बयां करना चाहेंगी आप उस पल को?
देखिए, सबसे पहले तो जब लता दीदी एक तो अग्री ही नहीं करती थी कि वो इंटरव्यू देंगी, और वो भी टेलीविजन के लिए, वो सहज नहीं थी टेलीविजन के सामने, कैमरे के सामने जाने के लिए, लेकिन काफी परसुएशन के बाद वो अग्री की थी।
जी।
और जब वो अग्री की तो एक किसी होटल में, मुंबई के होटल में हम लोग सेट लगा के बैठे रहे और बड़े डरे हुए थे कि आ जाएं पहले तो, पर वो आई, अपने वक्त पे आई। और उसके बाद धीरे धीरे उन्होंने बातें शुरू की और वो खुलती चली गई, वो खुलती चली गई। और उसके बाद जो वो एक जो उन्होंने जितनी बातें की और जितनी बातें बताई, जैसा मैंने पहले कहा कि वो हर लाइन में एक सीख थी, लेकिन उसके अलावा फिर वो जिसे कहते हैं ना, बिल्कुल एक चाइल्ड लाइक, एक बच्चे की तरह उनकी पूरी चीज थी। अगर कभी आप फोन पर उनसे बात भी करें तो उनकी आवाज इतनी भोली और इतनी सरल थी, और वो हमेशा बोलती थी कि मैं लता बोल रही हूँ। तो आप वो एक जो एक चाइल्ड लाइक एक जो होती है ना इमेजरी, वो हमेशा किसी भी चीजों से हर तरीके के प्रेशर्स को झेलते हुए भी अपने आप को कैसे कोई बचा के रख सकता है, तो ऐसी लता दीदी थी।
बिल्कुल, बेहद सहज सरल, लेकिन जैसा आप बता रही हैं उतनी ही स्वाभिमानी एक महिला, नारी सशक्तिकरण की अद्भुत मिसाल ये कहा जा सकता है लता दीदी के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका अनुराधा जी हमारे साथ जुड़ने के लिए।